भारतीय डाक विभाग की ओर से देशभर के विभिन्न डाकघरों में ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर कुल अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस डाक सेवकों की भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया भी ऑनलाइन शुरू कर दी गई है और इसमें शैक्षिक योग्यता हाई स्कूल रखी गई है। पिछले कई हफ्तों से देश के विभिन्न हिस्सों, खासकर उत्तर भारत में भीषण गर्मी पड़ी है। हालांकि अब मौसम विभाग ने राहत की जानकारी देते हुए बताया है कि हीटवेव से लंबे समय तक जूझने वाले राज्यों में तापमान गिरने वाला है। तेज हवाओं और आंधी के साथ अगले तीन दिनों में अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री की कमी आएगी। मुंबई पुलिस ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना मनसे नेता नितिन सरदेसाई और बाला नंदगांवकर सहित कम से कम सौ लोगों को संज्ञेय अपराधों की रोकथाम के लिए सीआरपीसी की धारा एक सौ उनचास के तहत नोटिस जारी किया है। यह कदम ऐसे समय सामने आया है जब मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने एक मई को महाराष्ट्र के औरंगाबाद में एक रैली में लोगों से चार मई से मस्जिदों के बाहर लाउडस्पीकर नहीं हटाए जाने की स्थिति में हनुमान चालीसा बजाने के लिए कहा था। छत्तीसगढ़ में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में गोली लगने से एक जवान गंभीर रूप से घायल हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अपनी डेनिश समकक्ष मेटे फ्रेडरिक्सन के साथ संयुक्त वक्तव्य में कहा कि भारत यूक्रेन में तत्काल युद्ध विराम और सभी समस्याओं के समाधान के लिए बातचीत का रास्ता अपनाने की अपील करता है। डेनमार्क यात्रा पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी डेनिश समकक्ष ने आज आपसी हितों सहित क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विषयों पर चर्चा की। उत्तर प्रदेश के कासगंज जिले में आज भीषण सड़क हादसा हुआ है। पटियाली थाना क्षेत्र में कायमगंज मार्ग पर गांव अशोकपुर मोड़ के समीप बोलेरो गाड़ी और टेम्पो की टक्कर हो गई। हादसे में दो बच्चों सहित आठ लोगों की मौत हो गई है, जबकि ग्यारह लोग घायल हुए हैं। आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने पैतृक गांव उत्तराखंड में पंचूर पहुंचे, जहां एक लंबे अरसे के बाद उन्होंने अपनी मां और भाई बहनों से मुलाकात की और अपने शिक्षकों को सम्मानित किया। साथ ही गुरु महंत अवैधनाथ की प्रतिमा का अनावरण भी किया।
आईपीएल 2022 के फाइनल मुकाबले को लेकर लंबे समय से क्रिकेट फैंस इंतजार कर रहे थे। आखिरकार बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने इसे लेकर अब खुलासा कर दिया है। टूर्नामेंट के अंतिम चार मैच अहमदाबाद, कोलकाता में खेले जाएंगे। मेगा फाइनल 29 मई को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। 27 मई को क्वालिफायर दो भी इसी स्टेडियम में होगा। क्वालिफायर एक और एलिमिनेटर 24 और 25 मई को ईडन गार्डन में खेला जाएगा।